संदीप पाठक जी आतिशी जी दीपक बाब्रिया जी सारोग भारतवाज जी अर्विंदर सिंग लवली जी और यहां पर उपस्तित सभी पत्रकार साथ क्यों नमस्कार कि पिछले कुछ समय से इंडिया गटबंदन के विबिन राजनेतिक दलों के साथ में लोगसभा के सीट शेरिंग को लेकर चर्चा चलते रही और आपको इस बात की जानकारी है कि दो दिन पहले ही समाजवादी पार्टी के साथ भारतिय राश्टिय कॉंगरेस पार्टी का सीट शेरिंग को लेकर समझावता हुआ उसकी गोशना लखनाउ से हुई समाजवादी पार्टी को एक सीट लोगसभा की फजुराओं ये मध्यप्रदेश में देने का भी ऐलान लखनाउ से किया गया है पिछले दिनों में आम आत्मी पार्टी के साथ लंबी चर्चा हुई और चर्चा के उपरान भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस और आम आत्मी पार्टी की बीच सीटों को लेकर समझोता हुआ है जिसको आपके समक्ष यहां पर मैं रखने का काम करूँगा मुझे खुशी है कि दो महत्वपूर्ण राजनेतिक दल इंडिया गटबंदन के आने वाला लोगसबा चुनाओं का पूरा जिम्मा एक साथ समालेंगे कि और जिस तरह की परिस्तितिया आज मुल्क में बनी है जो चुनाओतिया हमारे लोक तंत्रों हमारे सभिधान के सामने बनी है उनका मुकाबला करने के लिए इंडिया गटबंदन पूरी तरह से सशक तरीके से उसका मुकाबला करने के लिए तैयार है और उसी कड़ी में आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी का सीटों को लेकर समझोता हुआ दिल्ली लोकसभा में साथ सीटे है आम आदमी पार्टी चार पे लड़ेगी वो चार सीटे नई दिल्ली, वेस्ट दिल्ली, साउथ दिल्ली और इस्ट दिल्ली कॉंग्रेस पार्टी तीन सीटों पर दिल्ली में चुनाओ लड़ेगी चान्नी चौक, नौर्थ एस्ट और नौर्थ वेस्ट गुजरात में 26 लोगसबा सीटे है, 24 पर कॉंग्रेस लड़ेगी, दो सीटों पर आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी रहेगे, भरूज, लोगसबा और भावनगर लोगसबा की ये सीटे होगी हर्याना में 10 लोगसबा सीटों में से 9 सीटों पर भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस लड़ेगी, और एक सीट जो कुरुक्षेत्र की है, वहाँ पर आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी लड़ेगे चंदीघड को लेकर लंबी चर्चा हुई, लेकिन आखरी में ये ये तैक किया गया कि चंदीघड में भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस कि प्रत्याशी चुनाव लड़ेगे गोवा में भी खास करके दक्षिन गोवा में विस्तार से चर्चा हुई लेकिन फिर यह ताय किया गया कि गोवा की दोनों की दोनों सीटे यह भात्य राश्ट्री यह कॉंग्रेस पार्टी लड़ेंगी तो संक्षेप में यह सीटों को लेकर यह जानकारी आपके समझ रखनी थी यह संभव है दो अलग-अलग राजनाइतिक डल हम होने की वज़े से अलग-अलग चुनाव चिन्नों पर हम यह चुनाव लड़ेंगे लेकिन हमारी जिम्मेदारी रहेंगी कि दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी तीन पर प्रत्याशी रखने के बाद भी सातों पर हम कि इसे दिशा में हमारा रहेंगा के दो मैं उसका करेंगे और स्थी तरह किस्तिति हम दोनों करने के दिशा में प्यास करेंगे तो भी कि अधने वाद मुपल जी आप सब का सवागत है तो बारे में मुपल जी ने सारे स्टेट्स का डिडेल में बता दिया है मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि आज देश जिस परिस्थिती से गुजर रहा है जिस तरीके से भारती जन्ता पार्टी की सरकार सारी संस्थाओं को खतम कर रही है एक एक करके जिस तरीके से चुनाओं की चोरी हो रही है जिस तरीके से चुनाओं की चोरी करने के लिए चुनाओं को जीतने के लिए विपक्षी नेताओं को जेल में डाला जा रहा है जिस तरीके से किसामों के साथ अन्याय हो रहा है जिस तरीके से पूरी देश की जन्ता बेरुज़ के राजनैतिक छोटे छोटे बड़े छोटे हितों को दरकिनार करके देश के हितों को सामने रखकर इस गड़बंदन में आये हैं और गड़बंदन में आने का उदेश मैं एक बार फिर से आप सब के समक्ष रखना चाहता हूं कि देश इंपॉर्टेंट है पार्टी हमेशा स से कंडरि है इस चुनाव को हम इस तरीके से नहीं लड़ेंगे कि यह कंग्रेस यहां से लड़ेगी आवादमी पार्टी यहां से लड़ेगी इस चुनाव को इंडिया लड़ेगी कुछ सीटों पर आम आदमी पार्टी अपने candidate उतारेगी और कुछ तीटों पर Congress अपने candidate उतारेगी, मेरा ये मामना है कि भारती जनता पार्टी के जो calculation और जो भी इनोंने अपनी रड़निती बनाई थी, वो सारा इस Alliance के बाद से उलट फेर हो जाएगा और देश की जन्ता के साथ मिलकर ये चुनाव लड़ेंगे और ये चुनाव जीतेंगे बहुत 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 पंजाब में दोनों पार्टियों ने म्यूच्वली ये तै किया है कि अलग-अलग चुनाव लड़ेंगे सब्सक्राइब प्रचार्ड पर चुनावाश है। कि इस सार्ड आप प्रकुमली प्रचारड पर सुनावाश पर कितना अगर एक। ऐसे में आपकी दिनतर परें दूसरा किया पिर रिचाड रहे हुए। हमने एकुपी में भी देखा था और वो सफ़ल नहीं हुआ था भायवती और समझ वाधी ऐसे अपने पूछले कैडर को कैसे समझा पाएंगे के जिनके खिनाव आप सब्सक्राइब है यहां आप आप रोग एक है देखे हमारा पूरा कैडर देश के लिए राजनीती में आए आज एगर हमारे कैडर से पूछोगे कि क्या इंपॉर्टेंट है वो कहेगा कि देश इंपॉर्टेंट है और वो भली भाती आज की राजनेतिक परिस्थिती को समझ रहे हैं तो मिलके लड़ेंगे कैडर साथ में लड़ेगी और रहासवाल कैमपेइन के छोटे-छोटे ज आप उस्रेकिए नहीं जंता बहुत समझदा है जंता सबस्जाब आज एगर वाजनेतिक परिस्थितियों को समझ कर राय मश्रूरा करके यह हमने पैसला किया है यह दोनों राजनेतिक दलों के पीच में और मुझे पूरा विश्वास है कि यह पैसले का सम्मान कॉंग्रेस का हर कार्यकरता करेगा और आम आदमे पार्टी के भी कार्यकरते कार्यकरता यह समझोता पूरा इसको मानेंगे पार्टी को बीचे रखा है और उसी देश इनको बात करते पर आप अच्छे से समझ सकते हैं और उन परिस्थितियों को देखकर यह फैसला किया गया है कि वहां पर दोनों राजनेटिक दल यह अलग-अलग से चुनाव लड़ेंगे अधिन के जिवाल की बड़े की अधिन के शिवाल कि अधिन के जिवाल की बड़े की और इसका अधिन के बात देखिए यह सिर्फ आम आजमी पार्टी यह आम आदमी पार्टी के निता अर्विन केजरिवाल जी तक के ही यह प्रश्न सीमित है ऐसा मैं नहीं मानता हूं आज जिस तरह की परिस्तितिया भारतिय जन्ता पार्टी ने देश की राजनेती में खड़ी करी है पूरे मुल्क में एक तरह से कहें कि यह लोगतंत्र के सामने चुनौती है हर किसी के उपर ED, हर किसी के उपर CBI, हर किसी के उपर income tax, हर किसी के उपर इस तरह से दबाओं डालने की राजनेती भारतिय जन्ता पार्टी कर रही है जो हम समझते हैं कि भारत के लोगतंत्र के लिए बहुत खतरनाथ है और इसका मुकाबला सिर्थ आम आद्मी पार्टी ही नहीं, भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस ही नहीं, भारत के लोग इसका मुकाबला करें थैंक यू